ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। सूर्य, केतु और मंगल, इन तीनों ही ग्रहों का एक साथ एक राशि में आ जाना एक परेशानी का कारण बन सकता है और प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आइए हम संक्षेप में इसको समझते हैं। क्योंकि ज्योतिष शास्त्र में यह कहा गया है कि सूर्य, मंगल और केतु जिस भाव में रहते हैं उस भाव का पूरे तरीके से नाश कर देते हैं। इवन अग्नि बहुत तेज से चारों तरफ लगाना या जिसकी कुंडली में केतु, सूर्य या मंगल एक साथ उपस्थित हैं या गोचर में इनकी उपस्थिति एक साथ होती है, ये एक प्रकार से ब्लास्ट का काम करते हैं। और ये घटनाएं आगे आने वाले दिनों में प्रत्येक लगन पर क्या पड़ेगा, बेहद सावधानी वाला समय। किस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता रहा हूँ, आग लगने की घटनाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जिस भाव में रहेगा उस भाव का नाश करने की पूरी तरीके से कोशिश करेगा। अब हमारा यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि हमें क्या-क्या उपाय करना चाहिए, तो संक्षेप में एक-एक लगन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मेष लगन के बारे में बात करते हैं। तो मेष लगन में देखिएगा, ये युति जो है आपके अष्टम में बन रही है और यहीं पर ग्रहण भी पड़ा था। तो अष्टम में एक तो ग्रहण पड़ा आयु पर और साथ में यहीं पर ये केतु, मंगल और सूर्य की उपस्थिति अष्टम में पड़ रही है। हालांकि सूर्य को अष्टम का दोष नहीं लगता है, लेकिन मंगल और केतु दोनों की उपस्थिति होने के कारण मानसिक तनाव काफी बढ़ सकता है। यहाँ पर कोई पेरेंटल प्रॉपर्टी के लिए अगर आपकी लीगल एक्शन चल रहा है तो उसमें भी निगेटिविटी रिजल्ट देगा। शेयर सट्टा लॉटरी वाले एकदम बिल्कुल सावधान रहिए नेक्स्ट 11 डेज। यहाँ पर सूर्य, केतु और मंगल हानि का काम करेंगे, क्योंकि ये जो स्थान है गुप्त धन का भी होता है। शेयर सट्टा लॉटरी से कमाया गया धन गुप्त धन माना जाता है। तो जब गुप्त धन की बात किया जा रहा है तो यहाँ पर उसी भाव का नाश करेंगे और एक्सीडेंट के योग भी बनाएंगे। मेष लगन वाले लोग बहुत ज़्यादा विशेष रूप से सावधान रहेंगे। दूसरा जो है, यहाँ पर वृष लगन वाले जातकों के लिए क्या कर रहा है, वृष लगन वाले जातकों में ये योग और ग्रहण दोनों ही सप्तम स्थान पर बन रहा है। तो ग्रहण ऑलरेडी कल हो चुका है और ये तीन ग्रहों की युति बन चुकी है सप्तम स्थान पे। तो वैवाहिक जीवन में बहुत परेशानी उत्पन्न करेगा। वैवाहिक जीवन में जो तनाव चल रहा था वो तनाव कम नहीं होगा, उल्टा और बढ़ जाएगा। इवन ये भी हो सकता है कि आपके जीवन साथी को कहीं पर आग लगने की शिकायत हो जाए, जैसे बॉडी का कोई पार्ट, हाथ जल गया या पैर जल गया, किसी प्रकार के आग की दुर्घटना से भी सावधानी यहाँ पर वृष लगन वाले जातकों के जो लाइफ पार्टनर है उनको ध्यान देना पड़ेगा। बिजनेस पार्टनर पे भी कुछ परेशानी उत्पन्न होगी, क्योंकि ये परेशानियों का कारण है। यहाँ पर लगभग देखिएगा प्रत्येक लगन के लिए खराब रिजल्ट रहेगा, लेकिन कुछ लगन ऐसे रहेंगे जिसमें बेहतरीन रिजल्ट यहाँ पर आएगा। उसका एक एग्जाम्पल मिथुन लगन है। देखिए मिथुन लगन में ये जो त्रिग्रहों, तीन ग्रहों की जो युति बनी है वो आपके रोग ऋण शत्रु पर और ग्रहण पर वहीं पर भी लगा था। तो जब ग्रहण भी है और रोग ऋण शत्रु पर ये ग्रहों की युति बन रही है तो निश्चित रूप से आप क्या कह सकते हैं कि आपके रोग ऋण शत्रु सबको पूर्णतया समाप्त कर देगा, जला देगा पूरा का पूरा। तो यहाँ पर तो ये अच्छा रिजल्ट दे देगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और पब्लिक रिलेशंस जो रहेंगे वो आपके नॉर्मल रहेंगे, लेकिन ये तीन ग्रहों की युति आपके रोग ऋण शत्रु में बनने के कारण आपके रोग ऋण शत्रु को बहुत ज़्यादा परेशान कर देगा। आप हावी रहेंगे, अगर कोर्ट केस लीगल चल रहा है तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो मिथुन के लिए ये बहुत अच्छा आने वाला है, लेकिन बाकी हर लगन वाले जातकों के लिए देखा जाए थोड़ा प्रभाव कम ही इसका अच्छा देखने को मिलेगा। कर्क लगन के लिए बात किया जाए तो कर्क लगन में ये युति पंचम स्थान पे बन रही है। संतान को कष्ट होना, संतान को परेशानी होना, उदर का भी पार्ट होता है तो उदर में ज्वलनशील मतलब पेट जो है थोड़ा गर्म ऐसा अंदर से महसूस होना, और साथ में यहाँ पर संतान को लेकर परेशानी, शिक्षा को लेकर परेशानी, ये तीन ग्रहों की युति जो है वो काफ़ी परेशान करने वाली है। और सभी के लिए एक ही उपाय बताऊंगा, लास्ट में उस उपाय को आप कर लीजिएगा। सभी लगन वाले जातकों के लिए जिनके लिए निगेटिव है, सभी को एक ही उपाय करना है, क्योंकि यहाँ पर केतु मंगल अगर ठीक हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सूर्य सेपरेटिंग होता है, मंगल क्रूर ग्रह माना जाता है और सूर्य भी क्रूर ग्रह है, केतु को मंगल की परछाई कहते हैं। तो ये तीनों ही एक ग्रह एक साथ बैठ जाए तो आग लगाने की घटनाएं, कई घटनाएं आप देखिएगा आने वाले दिनों में कि कई जगह आग लग रही है, कई शॉपिंग मॉल्स में आग लग रही है, हॉस्पिटल्स में आग लगने की घटना, ये सब अभी चलेगा। गोचर में स्थिति नेक्स्ट इलेवन डेज बहुत अच्छी नहीं बन रही है, तो यहाँ पर संतान के स्वास्थ्य के लिए विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कर्क लगन वाले जातकों के लिए। इसके अलावा सिंह लगन वाले जातकों की बात किया जाए तो सिंह लगन में ये जो योग बन रहा है ये आपके चतुर्थ स्थान पे बन रहा है, तो मानसिक रूप से तो बहुत परेशान करने वाला है नेक्स्ट इलेवन डेज। और इसी कारण से आपके माता के स्वास्थ्य में गिरावट आ जाना, अगर कोई भूमि वाहन मकान से संबंधित आपके ऊपर कोई केस चल रहा था उसमें भी निगेटिव करेगा, तो परेशानियां यहाँ पर डेवलप करने वाला है। ये बहुत अच्छा योग नहीं है।
कि प्रत्येक लगन के लिए इवन कहा जाए मतलब वर्ल्ड में नेक्स्ट 11 डेज जो रहना चाहिए वो अलर्ट पे ही रहना चाहिए, क्योंकि ये तीन ग्रहों की युति कुछ लगन को छोड़ दिया जाए, दो लगन के लिए अच्छा है, बाकी सभी के लिए खराब है, रफली मैं बताऊं तो। और इसकी पुष्टि आप कुछ दिन में कर लीजिएगा, 11 दिन जब भी जाएगा तब आप कमेंट सेक्शन में चेक कर लीजिएगा जो बोला था वो हुआ या नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर सिंह लगन वाले जातकों को इस समय भूमि वाहन मकान में बिल्कुल इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए और यहाँ पर कोई लीगल डिस्प्यूट अगर हो रहा है तो उससे भी आपको बचकर रहना चाहिए। थोड़ी परेशानी आपको करेगा और माता के स्वास्थ्य को भी बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाने की कोशिश करेगा। ये कन्या लगन की बात किया जाए तो कन्या लगन में ये तीन ग्रहों का जो विशेष युति बन रहा है 11 दिनों के लिए, ये आपके एक तो भाग्य यहाँ पे साथ देगा नहीं, इसलिए शेयर सट्टा लॉटरी से बिल्कुल भी दूर रहना चाहिए आप लोगों को नेक्स्ट 11 डेज। दूसरा जो है आपके पराक्रम में थोड़ी सी परेशानी उत्पन्न कर सकता है, आलस्य उत्पन्न कर सकता है, छोटे भाई बहनों को खतरा है। आपका जो ये योग बन रहा है छोटे भाई बहन के स्थान पर बन रहा है, तो आपके हाथों में किसी जगह पर कोई हाथ का कोई पोर्शन जल जाना या छोटे भाई बहनों को कुछ परेशानी होना, ऐसा ये दिखाई दे रहा है गोचर में। लेकिन अंतिम परिणाम जो होगा आपकी चार्ट्स पे भी डिपेंड करता है कि आपकी क्या दशा अंतर्दशा चल रही है। तुला के लिए बात की जाए तो तुला के लिए ये धन हानि का पूरे पूरे संकेत कर रहा है। एक तो सूर्य जब से आया था तभी से परेशान कर रहा था, फिर मंगल ने राशि परिवर्तन आज कर लिया है और केतु का भी ऑलरेडी राशि परिवर्तन तो बहुत पहले से हो रखा था। तो सूर्य केतु की युति और साथ में मंगल की भी युति, तो धन हानि का विशेष रूप से योग बन रहा है। परिवार में किसी ना किसी सदस्य को परेशानी यहाँ पर बहुत तगड़ा देगा, आपके गले में इन्फेक्शन भी अभी कराएगा और इस समय शेयर सट्टा में भारी नुकसान करा देगा। इसलिए प्रत्येक लगन वाले जातक जो है इस समय नेक्स्ट 11 डेज तक कुछ लगन को छोड़कर बेहद अलर्ट पे रहिए, क्योंकि ये टाइम निश्चित रूप से बहुत अच्छा नहीं है। आप किसी भी astrology बुक में इसको सर्च कर सकते हैं, सूर्य बुध, सूर्य मंगल और केतु ये तीनों योग मिलकर बनाते क्या हैं। इवन मैं दिल्ली राशिफल में भी इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ, आप उसको चेक कीजिए। तीनों का जो फल होगा बहुत ही बेहतरीन नहीं होगा। अब हम बात करते हैं वृश्चिक लगन वाले जातकों के लिए। वृश्चिक लगन में मानसिक तनाव बहुत तगड़ा आ सकता है, क्योंकि लगन में ही जाकर ये ग्रहण भी लगा है और लगन पर ही जाकर ये योग भी बन रहा है। तो यहाँ पर आपको परेशानी, आपके जीवन साथी को परेशानी, दैनिक रोजगार के लिए परेशानी, तो कुछ ना कुछ ये परेशान करेगा। लेकिन जिनके लिए मैं बता रहा हूँ कि परेशानी है ऑलमोस्ट हर एसेंडेंट वाले जातकों के लिए, उसका उपाय लास्ट में आप ज़रूर सुन लीजिएगा। उपाय अगर कर लेंगे तो ये परेशानी कम से कम हो जाएगी, जैसा मैं चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पर भी बहुत अच्छा मैं नहीं देख पा रहा हूँ, और क्योंकि आपके लगन पे ही बन रहा है तो शरीर का जो मस्तिष्क वाला जो पार्ट होता है, ये चेहरे वाला हिस्सा होता है, इसमें कहीं पर कुछ ना कुछ परेशानी होना, जलने का निशान बन जाना। और जलने का मतलब केवल जलना नहीं होता है, यहाँ पर किसी प्रकार का इन्फेक्शन भी हो जाए उसको भी हम जलने के इक्विवेलेंट मान सकते हैं। चेहरे पे अगर आ जाता है तो उसको भी आप ऐसा मान सकते हैं। धनु लगन के लिए देखिए, धनु लगन और मिथुन लगन, यही दो लगन के लिए अच्छा होने वाला है, बाकी सभी के लिए लगभग लगभग खराब रहेगा। धनु लगन वाले जातकों के लिए भी उतना ही अच्छा रहेगा जितना मिथुन लगन वाले जातकों के लिए है, क्योंकि ये आपके रोग ऋण शत्रु को देख रहा है तो पूरे तरीके से खत्म करेगा, लेकिन पब्लिक रिलेशन आपका खराब कर देगा। ये मिथुन के लिए तो दोनों तरफ से अच्छा कर रहा है, आपके लिए जो है ये वन डायरेक्शन अच्छा कर रहा है। ये मिथुन लगन वालों के लिए जो पब्लिक डीलिंग करते हैं, जो लोग मार्केट में जाते हैं, सेल्स मार्केटिंग करते हैं और बात करके लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करते हैं, उनके पब्लिक रिलेशन में बहुत बड़ा गैप ये डेवलप कर सकता है, लेकिन बाकी हर चीज़ों के लिए अच्छा परिणाम ये देगा। इसके अलावा मकर लगन के लिए बात किया जाए तो मकर, इवन धनु लगन में अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो उसमें भी पॉजिटिव रिजल्ट आपको दे देगा। मकर लगन की बात किया जाए तो मकर लगन में बड़े भाई बहनों को कष्ट देना, इनकम के स्रोत पे ग्रहण ऑलरेडी लगा था कल के दिन और आज मंगल का राशि परिवर्तन हो रहा है, तो ये मंगल का राशि परिवर्तन बेहद ही आय के साधन के लिए और परेशानी बढ़ाने वाला है। कुछ ना कुछ यहाँ पे परेशानी आपको करेगा और ये कर, परेशानी करते करते आपके जो संतान है उस पर भी कष्ट करेगा। जिनके प्रेम प्रसंग चल रहे हैं उसमें भी पूर्ण तरीके से ब्रेकअप लगने का योग यहाँ पर बन रहा है। कुंभ लगन की बात कर लिया जाए तो कुंभ लगन में ये जो योग बन रहा है वो आपके दशम स्थान पे बन रहा है। दशम स्थान पर हालांकि मंगल, सूर्य और मंगल दिशा बली हो जाते हैं, दिशा बली है, लेकिन केतु की जो उपस्थिति है वो नेक्स्ट 11 डेज के लिए किसी भी कंडीशन में बॉस से आपको लड़ाई झगड़े से बचना चाहिए। कार्य व्यवसाय में कोई भी नया कार्य आपको करने से पहले एनालिसिस कराने के बाद, आपको किसी भी एस्ट्रोलॉजर से आप एनालिसिस कराने के बाद अंतिम डिसीजन ले सकते हैं। कार्य व्यवसाय में कुछ ना कुछ परेशानी यहाँ पर उत्पन्न करेगा। इवन आपके पैर में किसी प्रकार का जलन का निशान या जलने की संभावना भी ये गोचर में कर सकता है। इसके अलावा अंतिम लगन की बात किया जाए, मीन लगन की, देखिए मीन लगन में ये जो गोचर होने वाला है ये आपको आपके पिता के लिए, पिता के स्वास्थ्य के लिए जो है वो काफ़ी परेशानी वाला रहेगा। पिता के स्वास्थ्य में परेशानी करेगा, आलस से ज़्यादा दे देगा और इवन पिता को जब परेशानी देगा तो भाग्य में भी आपका कोई भी काम नहीं बनेगा। इवन कई बार ऐसा भी आपके साथ फीलिंग होगा कि धर्म वगैरह कुछ नहीं होता, आपके माइंड में ये सब चीज़ें आ जाए और नकारात्मक हो जाए धन के धर्म के प्रति, मतलब आस्था जो रहता है आपके अंदर वो पूरा टूट जाए कि भगवान है नहीं है, क्या चीज़ है, इस कन्फ्यूज़न में आप रहेंगे। और ये मीन लगन वाले जातकों के लिए धर्म, धार्मिक पथों से आपको अलग करने की कोशिश करेगा और यहाँ पर पिता के स्वास्थ्य पर भी ये भारी पड़ने वाला है। तो ये था मेष से लेकर मीन लगन वाले नेक्स्ट 11 डेज का अलर्ट, और ये अलर्ट है और ये केवल गोचर का परिणाम है।
आपकी लगन कुंडली में अगर समय अच्छा चल रहा है और बाकी चीज़ें अगर ठीक है तो ये प्रभाव थोड़ा कम रहेगा, लेकिन गोचरवश तो अपना परिणाम ये देकर ही रहेगा। अब उपाय क्या किया जाए, सभी लगन वाले जातकों के लिए उपाय क्या किया जाए? देखिए, केतु की शांति यहाँ पर करनी चाहिए। आपको रास्ते में जो कुत्ते दिखाई देते हैं उनको कुछ ना कुछ ब्रेड खिला दीजिए या कुछ ना कुछ उनकी सेवा कर दीजिए, तो दिक्कत बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला, नंबर वन। दूसरी चीज़ है कि अगर आप घर से निकल रहे हैं तो तुलसी के पत्तों का सेवन करके ही घर से निकलिए। तीसरा और अंतिम उपाय इन 11 डेज के लिए है कि अपने मस्तिष्क पर लाल चंदन की लकड़ी के बुरादे को आप थोड़ा सा देसी घी में मिला दीजिए और अपने मस्तिष्क पे यहाँ पे टीका अगर लगा देते हैं तो वो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और लास्ट उपाय जो है महामृत्युंजय, कम से कम 11 बार तो कम से कम आपको करके निकलना चाहिए। चार उपाय अगर आप करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ये खतरनाक नहीं होगा। लेकिन मैं फिर अलर्ट कर रहा हूँ, नेक्स्ट 11 डेज जो है ये गोचर बहुत तेज़ी से चेंज हुआ है और ये नेक्स्ट 11 डेज जब तक सूर्य मंगल और केतु साथ में रहेंगे थोड़ा परेशान ज़रूर करेंगे। हालांकि निगेटिव इफेक्ट ज़्यादा दिखाई देगा, पॉजिटिव इफेक्ट कम दिखाई देगा और ये विस्फोट ज़्यादा करेंगे, ब्लास्ट के योग ज़्यादा यहाँ पर बनेंगे, चारों तरफ आग लगने की संभावना भी यहाँ पर आप न्यूज़ वगैरह में भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट 11 डेज हाईली कॉशियस रहना चाहिए और जो उपाय बताया हूँ उस उपाय को ही कीजिए। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः।